Hello everyone, welcome to learning science. आज का हमारा टॉपिक है Brillouin zones. तो आज हम जो है Brillouin zones के बारे में पढ़ेंगे। आज हम करेंगे कंस्ट्रक्ट Brillouin zones को, जिसे हम Brillouin zones भी कहते हैं, ठीक है। प्रोनाउंसिएशन चेक कर लेना गूगल पे। सिंपल स्क्वायर का Brillouin zones हम बनाएंगे और ये जो सिंपल स्क्वायर है उसमें क्या होगा, कॉर्नर्स पे एटम प्रेजेंट होगा, ठीक है। थ्री डी फिगर नहीं है, ये जो है एक टू डी फिगर है और इसका जो प्रिमिटिव ट्रांसलेशन वेक्टर है वो है a vector और b vector, जहाँ पर a vector जो है वो ए आई केप के बराबर होगा और b vector जो है वो बी जे केप के बराबर होगा। B के जगह पर हम ए भी पुट कर सकते हैं क्योंकि स्क्वायर का जो साइड्स है वो इक्वल होता है, तो बी जे केप के जगह पर हम ए जे केप लिख सकते हैं। अब ये जो दो वेक्टर्स है उसके करस्पॉन्डिंग reciprocal lattice translation vectors हम निकालेंगे। तो a vector का reciprocal lattice translation vector होगा a star vector जो कि बराबर होगा two pi divided by A I cap के, और b vector का reciprocal lattice translation vector जो है वो होगा b star vector जो कि बराबर होगा two pi upon A J cap के। अब यहाँ पर रेसिप्रोकल, एक reciprocallattice से दूसरे reciprocallattice की तरफ जी वेक्टर लेकर जाता है, हमें पता है। तो ये जो जी वेक्टर है वो बराबर होगा H A star vector plus K B star vector के। और यहाँ पर जो ए स्टार और बी स्टार है वो हमारे reciprocallattice vector है, उनका वैल्यूज ऊपर दिया है तो उसे हमें पुट करना है। तो एच ए स्टार के जगह पर two pi upon A I cap होगा, फिर हम प्लस के लिखेंगे, बी स्टार के जगह पर two pi upon A J cap होगा। अब यहाँ पर हम देख सकते हैं कि टू पाई अपॉन ए दोनों में कॉमन है तो उसको हम ब्रैकेट के बाहर कॉमन निकालेंगे, तो ब्रैकेट के अंदर बचेगा H I K plus K J K, जहाँ पर एच और के जो है वो इंटीजर्स है। ना हम सपोज करेंगे कि जो के है वो एक वेव वेक्टर है और ये जो वेव वेक्टर है वो हमारे एक्सरे का है, ठीक है। तो ये जो k vector है उसके भी दो कोऑर्डिनेट्स होंगे, एक होगा kx आई केप और दूसरा होगा के वाई जे केप। यहाँ पर सिर्फ दो ही वेक्टर्स है क्योंकि हमने एक स्क्वायर कंसिडर किया है, प्लेन कंसिडर किया है। और इस k vector को हम origin से मेजर करेंगे। Origin से हमने मेजर किया है, ठीक है, k vector को। ना हम Bragg's लॉ लिखते हैं। Bragg's लॉ के मुताबिक टू के वेक्टर डॉट जी वेक्टर जो है वो नेगेटिव ऑफ जी स्क्वायर के बराबर होता है। अब ये जो जी स्क्वायर है उसको हम जी vector dot product जी वेक्टर करके लिख सकते हैं। तो क्या आएगा, जी जी दोनों का मैग्नीट्यूड और दोनों के बीच में एंगल, एंगल जीरो डिग्री है, ठीक है, दोनों एक ही डायरेक्शन में होंगे, जीरो डिग्री बनाएंगे तो कोस जीरो डिग्री आएगा, डॉट प्रोडक्ट है तो कोस जीरो डिग्री वन होता है तो जी जी आएगा which is ji square. तो जी स्क्वायर वेक्टर के जगह पर हम जी वेक्टर डॉट प्रोडक्ट जी वेक्टर लिख सकते हैं। फिर उसके बाद हम क्या करेंगे, यहाँ पर टू लिखेंगे, के वेक्टर के जगह पर उसका वैल्यू पुट करेंगे और जी वेक्टर के जगह पर भी उसका वैल्यू हम पुट करेंगे। वो बराबर होगा हमारा negative of G vector dot product G vector के, और यहाँ पर जी वेक्टर का वैल्यू हमें पता है, उसको हमें दो बार लिखना है और करना है उसका हमें डॉट प्रोडक्ट। अब यहाँ पर स्केलर का अलग से प्रोडक्ट और वेक्टर क्वांटिटीज का अलग से प्रोडक्ट हम कर सकते हैं, तो टू टू ज़ा फोर होगा, फोर पाई डिवाइडेड बाय ए आएगा, ठीक है। फिर उसके बाद आई कैप के जो आगे टर्म है उनका अलग से प्रोडक्ट होगा, जे कैप के जो आगे टर्म है उनका अलग से प्रोडक्ट होगा। डॉट प्रोडक्ट में ऐसा होता है, ठीक है। जो आई कैप वाला टर्म है वो जे कैप के साथ भी मल्टीप्लाई हो सकता है, लेकिन यहाँ पर दोनों के बीच में एंगल 90 डिग्री होगा, कोस 90 जीरो आएगा, जीरो हमें मिलेगा तो हम उसको कंसिडर नहीं करेंगे। तो आई कैप के आगे जो है के एक्स और एच है तो आएगा एच के एक्स, और जे कैप के आगे जो है के वाई और के है तो आएगा के के वाई, बीच में आएगा प्लस क्योंकि बीच में प्लस साइन है, ठीक है। और वही चीज यहाँ पर राइट हैंड साइड पर भी हुआ है, टू पाई इंटू टू पाई जो है वो फोर पाई स्क्वायर के बराबर आएगा, ए इंटू ए जो है वो ए स्क्वायर के बराबर आएगा। आई कैप के आगे एच है, एच इंटू एच जो है वो एच स्क्वायर होगा, जे कैप के आगे के है तो के इंटू के जो है वो के स्क्वायर के बराबर होगा। फिर ये जो फोर पाई अपॉन ए है उसका हमें साइड चेंज करना है तो फोर पाई आ जाएगा डिवाइड में और ए जो है वो ऊपर चला जाएगा। जो चीजें कैंसिल होती है उसे हमें कैंसिल करना है, बचेगा minus pi upon A, minus हमारे पहले प्रेजेंट था माइनस जी स्क्वायर उसको लिखा है, ठीक है। तो ये जो इक्वेशन है हमारा ऊपर वो जो है फैमिली ऑफ straight lines है, यहाँ पर जो है इम्प्लाइज आएगा। नाउ अगर हम यहाँ पर h के जगह पर जीरो पुट करें तो यहाँ पर दो h है, वहाँ पर जीरो होगा तो हमें मिलेगा k k y is equal to negative of pi upon A, फिर आएगा के स्क्वायर। फिर हमें क्या करना है, यहाँ पर जो k है उसके जगह पर वन और माइनस वन पुट करना है, h के जगह पर ज़ीरो पुट करने के बाद। तो सबसे पहले हम k के जगह पर प्लस वन पुट करेंगे, फिर उसके बाद हम k के जगह पर माइनस वन पुट करेंगे। तो यहाँ पर ky जो है वो negative of pi upon A आएगा और उसी तरीके से माइनस वन के वाई जो है वो minus pi upon A minus one का स्क्वायर आएगा, ठीक है। यहाँ पर k के जगह पर माइनस वन पुट किया है, माइनस वन इंटू के वाई जो है वो माइनस के वाई होगा, वन का स्क्वायर वन आएगा तो माइनस पाई अपॉन ए होगा, माइनस एंड माइनस जो है वो कैंसिल हो जाएगा। तो के वाई के हमें दो वैल्यूज मिला है, एक है नेगेटिव पाई अपॉन ए और दूसरा है हमारा प्लस पाई अपॉन ए, उसको हम plus minus pi upon A करके लिख सकते हैं और इसमें हमें दो लाइंस मिलेंगे, ठीक है। और उसी तरीके से हमें क्या करना है, k के जगह पर जीरो पुट करना है ऊपर इक्वेशन में, तो बचेगा h k x is equal to negative of pi upon A H square. फिर उसके बाद हम h के जगह पर प्लस वन पुट करेंगे और h के जगह पर माइनस वन पुट करेंगे। पहले k के जगह पर जीरो पुट किया है, ठीक है। जब हम h के जगह पर प्लस वन पुट करेंगे तो kx जो है वो negative of pi upon a आएगा एंड जब हम h के जगह पे माइनस वन पुट करेंगे तो kx जो है वो पाई अपॉन ए आएगा। नेगेटिव और नेगेटिव जो है वो कैंसिल हो जाएगा। तो kx के हमें मिलेंगे दो वैल्यूज, एक है पॉजिटिव पाई अपॉन ए और दूसरा है नेगेटिव पाई अपॉन ए, और ये हमें जो है दो लाइंस देगा, ठीक है। और ये सारे चार लाइंस जो है एरिया को कवर करेंगे, बंद करेंगे और वो है हमारा फर्स्ट जोन। फिर हमें क्या करना है, h के जगह पर जीरो, k के जगह पर जीरो हमने फर्स्ट जोन के लिए पुट किया। ना हम h के जगह पर वन पुट करते हैं सेकेंड जोन निकालने के लिए, तो h के जगह पर जब हम वन पुट करेंगे तो kx plus k k y is equal to negative of pi upon a, h square के जगह पर वन का स्क्वायर जो कि वन होगा प्लस के स्क्वायर के बराबर आएगा। फिर हम k के जगह पर प्लस वन और k के जगह पर हम माइनस वन पुट करेंगे। जब हम k की जगह पर प्लस वन पुट करेंगे तो kx plus ky जो है वो negative of pi upon a, one plus one का स्क्वायर वन आएगा which is is equal to negative of two pi upon a आएगा। फिर हम k के जगह पर माइनस वन पुट करेंगे तो k के जगह पर जब हम माइनस वन पुट करते हैं तो kx minus ky is equal to minus pi upon a और टू आएगा। माइनस वन का स्क्वायर वन होता है, ठीक है। क्या मिलेगा हमें, kx minus ky is equal to minus two pi upon a मिलेगा। अगर हमें ky का वैल्यू निकालना है सपोज, तो हमें क्या करना होगा, kx के जगह पर पाई अपॉन ए पुट करना होगा, minus pi upon a put करना होगा, minus two pi upon a put करना होगा और two pi upon a put करना होगा। तो के वाई का हमें चार वैल्यूज मिल जाएगा, यानी कि हमें एक्स और वाई के चार पॉइंट्स मिल जाएंगे और उसको कनेक्ट करेंगे तो हमें एक लाइन मिलेगा इस वाले पोर्शन के लिए। उसी तरीके से यहाँ पर एक लाइन और ऊपर जो दो पोर्शंस किए थे उसके लिए एक लाइन, ठीक है। और ये चार लाइन जो है वो हमें सेकंड Brillouin zone देगा। यहाँ पर मैं फिगर ड्रॉ कर देती हूँ। सबसे पहले origin होगा, एक्स एक्सिस पे pi upon a, two pi upon a, Y axis पे pi upon a, two pi upon a हमें लिखना है। नेगेटिव एक्स एक्सिस पे negative pi upon a, negative two pi upon a, Y axis पर नेगेटिव, नेगेटिव वाई एक्सिस पर negative pi upon a, negative two pi upon a आएगा। के वाई जो है वो plus minus pi upon a है, ये हमारा एक्स एक्सिस है, ये वाई एक्सिस है, तो के एक्स यहाँ पर होगा और के वाई यहाँ पर होगा। अब के वाई जो है वो प्लस पाई अपॉन ए है, यानी कि यहाँ पर प्रेजेंट होगा origin से इस डिस्टेंस पर, और यहाँ पर हमें एक लाइन ड्रॉ करना है, ये है हमारा के वाई लाइन। फिर origin से नीचे जाएंगे minus pi upon a, k y जो है वो माइनस पाई अपॉन ए भी आता है, तो यहाँ पर भी हम एक लाइन ड्रॉ करेंगे। और ये जो डिस्टेंस है वो इक्वल होगा, सारे pi upon a, pi upon a, pi upon a है ना। यहाँ पर थोड़ा सा मेरा डिस्टेंस इक्वल नहीं आया है, आपको स्केल का यूज करके ड्रॉ करना है। और उसी तरीके से के एक्स जो है वो नेगेटिव पाई अपॉन ए होगा और पॉजिटिव पाई अपॉन ए होगा, जिससे हमें दो लाइंस मिलेंगे और वो जो लाइन ने इस स्क्वायर में एरिया को बंद किया है उसी को हम कहते हैं फर्स्ट Brillouin zone. तो ये हमारा के वाई जो है वो negative of pi upon A है, ये हमारा के वाई जो है पाई अपॉन ए है, ये है हमारा kx जो कि पाई अपॉन ए है, ये भी एक्स एक्सिस पर है ना, ये है हमारा kx जो कि नेगेटिव पाई अपॉन ए है। तो h के जगह पर माइनस वन आना चाहिए, तो यहाँ पर माइनस के एक्स आएगा और यहाँ पर माइनस वन का स्क्वायर तो वन ही होता है, तो यहाँ पर माइनस के एक्स आएगा। तो माइनस के एक्स प्लस के वाई जो है वो minus two pi upon A के बराबर होगा और उसी तरीके से यहाँ पर भी माइनस के एक्स आएगा, ठीक है। तो यही मिस्टेक हुआ है, इसलिए मैंने पॉइंट्स ड्रॉ किया पहले एंड आंसर नहीं निकला, तो मिस्टेक यहाँ पर हुआ। एक एच यहाँ पर प्लस वन आएगा, दूसरा एच माइनस वन आएगा और इन्हीं चार वैल्यूज से हमें चार लाइंस मिलेंगे। तो यहाँ पर हमें मिला है चार इक्वेशंस जो कि हमें चार लाइंस देगा, ठीक है, और इससे हमें सेकंड Brillouin zone मिल जाएगा। तो यहाँ पर मैं फिर से दोबारा एक बार फिगर को ड्रॉ करूंगी। ये है हमारा origin. तो फर्स्ट Brillouin zone में क्या होता था, लाइंस जो है वो पाई अपॉन ए और माइनस पाई अपॉन ए पर होता था। तो ये है हमारा फर्स्ट Brillouin zone. ये एक स्क्वायर बनाएगा क्योंकि तीनों डिस्टेंस सेम है ना। मेरा नहीं बना है, आपको स्केल का यूज करके बनाना है स्क्वायर। यहाँ पर पहला इक्वेशन मैं लिख देती हूँ, negative of के एक्स प्लस के वाई जो है वो negative of two pi divided by A के बराबर आएगा। अब के एक्स के हम चार पॉसिबल वैल्यूज पुट करेंगे, एक होगा पाई अपॉन ए तो negative of pi upon A आएगा, plus K Y is equal to negative of two pi upon A. तो के वाई जो है वो बराबर होगा negative of two pi upon A, फिर माइनस पाई अपॉन ए का जब हम साइड चेंज करेंगे तो प्लस पाई अपॉन ए आएगा। तो minus two pi upon A में से जब हम पाई अपॉन ए निकालेंगे तो माइनस पाई अपॉन ए बचेगा, जिसको हमें यहाँ पर लिखना है। और उसी तरीके से यहाँ पर अगर हम minus pi upon A put करें तो बन जाएगा plus pi upon A plus K Y is equal to negative of two pi upon A. अब ये जो प्लस पाई अपॉन ए है उसका हम साइड चेंज करेंगे तो वो माइनस पाई अपॉन ए बन जाएगा। Minus two pi upon A minus pi upon A जो है वो minus three pi upon A के बराबर होगा। फिर हम two pi upon A put करेंगे के एक्स के जगह पर, उसका साइड चेंज करेंगे तो plus two pi upon A बन जाएगा and minus two pi upon A plus two pi upon A जो है वो जीरो होता है, तो हम यहाँ पर लिखेंगे जीरो। फिर उसी तरीके से के वाई जो है वो minus two pi upon A, यहाँ पर प्लस है तो माइनस बन जाएगा क्योंकि यहाँ पर माइनस है ना, साइन में ही डिफरेंस है। अब minus two pi upon A minus two pi upon A जो है वो minus four pi upon A के बराबर होता है, तो के वाई जो है वो minus four pi upon A के बराबर होगा। और ये जो है हमें क्या देगा, एक लाइन देगा।
ठीक है, ये चारों चार पॉइंट्स देंगे, उसको कनेक्ट करेंगे तो हमें एक लाइन मिलेगा। ठीक है, तो सबसे पहले हमें क्या करना है, सबसे पहले के के जगह पर पाई अपॉन ए कंसिडर करना है, kx के जगह पर यहाँ पर है तो ky कहाँ पर होगा, माइनस पाई अपॉन ए पर होगा, यानी कि यहाँ पर नीचे। साइन को ध्यान में रखना, ठीक है, मुझसे थोड़ा गलती हुआ है। माइनस पाई अपॉन ए हमारा एक्स एक्सिस है तो y जो है वो minus three pi upon a होगा। Minus two pi upon a अगर हमारा एक्स एक्सिस है तो y जो है वो minus four pi upon a होगा। और उसी तरीके से टू पाई अपॉन ए अगर हमारा एक्स एक्सिस है तो ज़ीरो origin जो है वो हमारा वाई एक्सिस होगा। तो ये जो लाइन है उसको हमने कनेक्ट किया है तो हमें ये वाला लाइन मिलेगा। उसी तरीके से इस कोने पे हमें एक लाइन मिलेगा, इस कोने पर भी हमें एक लाइन मिलेगा और इस कोने पर भी हमें एक लाइन मिलेगा। और ये जो पोर्शन है वो है हमारा सेकंड Brillouin zones. ये ट्रायंगल पोर्शन जो है वो है हमारा second Brillouin zones. Third Brillouin zones बनाने के लिए हमें क्या करना है, फर्स्ट Brillouin zone को एक्सटेंड करना है और ये जो कोना है ना वहां पर लाइन ड्रॉ करना है। तो ये जो पोर्शन हमें मिलता है ना ये है हमारा थर्ड Brillouin zones. यहाँ पर भी एक लाइन ड्रॉ करेंगे तो ये जो पोर्शन है वो है हमारा थर्ड Brillouin zone. ये सेकेंड, ये थर्ड और ये फर्स्ट है। फिर से मैं एक बार बहुत अच्छी तरीके से ड्रॉ करती हूँ और यहाँ पर मैं न्यूमेरिकली नहीं दिखाऊंगी, ठीक है। तो यहाँ पर सबसे पहले origin आएगा। Origin के राइट हैंड साइड पर पॉजिटिव एक्स एक्सिस होगा तो पाई अपॉन टू, ये नेगेटिव एक्स एक्सिस है तो minus pi upon two, pi upon two नहीं पाई अपॉन ए है, ठीक है, ये मैंने गलती से लिखा है। ऊपर पाई अपॉन ए, नीचे पाई अपॉन ए, और इसको जब हम कनेक्ट करेंगे, यहाँ पर जब हम लाइंस ड्रॉ करेंगे तो हमें क्या मिलेगा, एक स्क्वायर मिलेगा, है ना। ये स्क्वायर के अंदर का जो एरिया है वो है हमारा फर्स्ट Brillouin zone. ये जो व्हाइट वाला पोर्शन है वो है हमारा फर्स्ट Brillouin zone. Now हमें इस स्क्वायर के कोनों को कंसिडर करना है और वहां पर हमें ड्रॉ करना है लाइंस। स्केल का यूज करके ड्रॉ करेंगे तो ये एक लाइन है, आपको स्केल का यूज करना है। ये भी एक लाइन है इस कोने पर, यहाँ पर भी एक लाइन है इस कोने पर, और यहाँ पर भी, यहाँ पर भी एक लाइन है इस कोने पर। ओके, तो ये हमारे ट्रायंगल्स बन गए और ये होगा हमारा सेकंड Brillouin zone. इसको मैं ऐसे रिप्रेजेंट करूंगी लाइन जाली बना के। तो ये है हमारा सेकंड Brillouin zone. फिर उसके बाद हमें फिर से कोने को कंसिडर करना है। ये है ना कॉर्नर हमारे सेकंड Brillouin zone का, वहां पर लाइन ड्रॉ करना है, ठीक है। इस लाइन को हम एक्सटेंड करेंगे, ये जो फर्स्ट Brillouin zone के लाइंस है इसको थोड़ा हम एक्सटेंड करेंगे, ठीक है। फिर उसके बाद हम क्या करेंगे, कोनों पे लाइन ड्रॉ करेंगे। ये जो कोना है उस पे जो लाइन है वो है हमारा थर्ड Brillouin zone. यहाँ पर जो लाइन है वो है हमारा थर्ड Brillouin zone. यहाँ पर जो लाइन है वो है हमारा थर्ड Brillouin zone. जब हम इस कॉर्नर पे लाइन ड्रॉ करेंगे तो वो हमारा थर्ड Brillouin zone होगा। पहले हमने इस कोने पे लाइन ड्रॉ किया, फिर उसके बाद इस कोने पे, ठीक है।
थर्ड Brillouin zone को मैं वर्टिकल लाइन से रिप्रेजेंट करूंगी। तो ये है हमारा थर्ड Brillouin zone. तो वर्टिकल लाइंस जो है वो है हमारा थर्ड Brillouin zone. यही फिगर बुक में दिया है। तो बुक में देखते हैं Brillouin zones in Ewald construction. जो Ewald construction है, we find that all the k values, जितने भी k values है for which reciprocal points intersect the Ewald space, जिसके लिए रेसिप्रोकल पॉइंट जो है Ewald space को इंटरसेक्ट करता है, are Bragg reflected. ठीक है, जो k vector है हमारे एक्सरे का, उसके किसी भी वैल्यू के लिए जहां पर जो हमने सर्कल ड्रॉ किया था वहां पर उसका रेसिप्रोकल पॉइंट आता है, वो सारे Bragg reflected है। ठीक है, और हमें जो है यहाँ पर कंस्ट्रक्ट करना है लोकस सारे वैल्यूज ऑफ के का जो कि Bragg reflected है। तो हम Brillouin zones बनाएंगे एक सिंपल square lattice के लिए जिसका side a होगा, उसका जो प्रिमिटिव ट्रांसलेशन वेक्टर है वो होगा a vector और b vector, जो कि a i cap और b j cap के बराबर आएगा। B और a बराबर है तो a j cap के बराबर आएगा, और उसका हम रेसिप्रोकल वेक्टर लिखेंगे जो कि यहाँ पर दिया है। ये टॉपिक हमने पहले किया था। A स्टार जो है वो two pi upon a i cap है, b star भी two pi upon a j cap है। तो उसको हम लिखेंगे यहाँ पर reciprocallattice निकालते वक्त a star two pi upon a i cap होगा और b star two pi upon a j cap होगा, और जी वेक्टर जो है वो बराबर होगा h a star plus k b star के। A स्टार और b स्टार का हम वैल्यू पुट करेंगे और हम सपोज करते हैं कि हमारे पास एक एक्सरे है, उसका वेव वेक्टर है k vector k x i k plus k y j k, और उसको हमने origin से मेजर्ड किया है। ठीक है, फिर उसके बाद from Bragg's condition, Bragg's condition से हमें क्या मिला, two k vector dot g vector plus g square जो है वो ज़ीरो के बराबर होगा। फिर two k vector dot g vector जो है वो नेगेटिव ऑफ जी स्क्वायर के बराबर होगा। के वेक्टर का वैल्यू हम पुट करेंगे, जी वेक्टर का वैल्यू हम पुट करेंगे, फिर यहाँ पर जी स्क्वायर यानी कि जी वेक्टर को दो बार पुट करेंगे और उसको जब हम सॉल्व करेंगे तो हमें मिलेगा h k x plus k k y is equal to minus pi upon a h square plus k square, जो कि family of straight lines, family means group, group of straight lines का क्या है, इक्वेशन है के एक्स और ky plane में। और यहाँ पर हम के एक्स और ky भी निकाल सकते हैं। कैसे निकाल सकते हैं, अगर इंटरसेप्ट है के एक्स और ky, यानी कि एक टर्म के एक्स या ky zero होगा तो दूसरा टर्म हमें मिल जाएगा। फिर उसके बाद हम h के जगह पर ज़ीरो और k के जगह पर प्लस माइनस वन पुट करेंगे। फिर हम k के जगह पर ज़ीरो, h के जगह पर प्लस माइनस वन पुट करेंगे ऊपर वाले इक्वेशन में, तो हमें k x is equal to plus minus pi upon a और k y is equal to plus minus pi upon a मिलेगा, जो कि हमें चार लाइंस देगा। यहाँ पर दिया है k y pi upon a, k y minus pi upon a, k x minus pi upon a और k x pi upon a है, उससे हमें चार लाइंस मिला है, ये origin होगा, ठीक है। यहाँ पर kx और ky दिखाए ना, ये origin होगा। तो ये जो फोर लाइंस है वो फिगर में प्लॉट किया है, बनाया है, जितने भी k vectors जो कि origin से आएंगे और इस लाइन पे खत्म होगा वो Bragg reflection प्रोड्यूस करेगा। इमेजिन करना है, ठीक है। Origin यहाँ पर है, उससे इस लाइन को जितने भी वेक्टर्स कनेक्ट करेगा वो सारे लाइंस जो है वो Bragg reflection दिखाएगा, ठीक है। जितने भी k vectors हैं Bragg reflection प्रोड्यूस करेगा। Beside this sets of line, इस लाइन के साथ साथ दूसरे लाइंस भी है, जैसे कि plus minus kx, plus minus कुछ भी हो सकता है, ठीक है। प्लस माइनस ky जो है वो टू पाई अपॉन ए है, ये वाला लाइन भी पॉसिबल है। और यहाँ पर kx plus minus pi a, kx, ky plus minus pi a जो है वो हमें फर्स्ट Brillouin zone देता है, जबकि kx plus minus two pi upon a और ky plus minus two pi upon a जो है वो हमें सेकेंड Brillouin zone देता है। ये जो लाइंस है जो कि मैंने अभी आपको बताया था कैसे निकालना है, वो हमें जो है सेकेंड Brillouin zone देगा। यहाँ पर अगर हम origin को कंसिडर करेंगे तो kx डिस्टेंस जो है वो टू पाई अपॉन ए होगा, वही यहाँ पर लिखा है, ठीक है। नाउ अगर हमें Brillouin zone बनाना हो थ्री डायमेंशन में, एक क्यूब के लिए, स्क्वायर के लिए नहीं, ठीक है, तो हमें कौन सा वाले इक्वेशन को कंसिडर करना होगा, h kx plus k k y plus l k z है, यहाँ पर टू नहीं, वो बराबर होगा minus pi upon a h square plus k square plus l square के। यहाँ पर z वाला एक्सिस भी आएगा, z का कोफिशिएंट होगा l, तो l भी आएगा। और यही है आज का हमारा टॉपिक Brillouin zones.